नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, जैसे कि यूपीएसआई की जो एक जीएस का एक पोर्शन है moolvidhi, बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं, पूरी जान से तैयारी कर रहे हैं, उनके दिमाग में क्वेश्चन रहता है कि moolvidhi का क्या होता है, moolvidhi क्या होता है और moolvidhi में कौन से क्वेश्चन आते हैं, कितने क्वेश्चन आते हैं, कितना वेटेज रहता है, books कौन सी पढ़ें, क्योंकि सबसे ज़्यादा मोस्ट कंफ्यूजिंग जो सेक्शन है पूरे के पूरे यूपीएसआई के syllabus में वो है moolvidhi, क्योंकि इसमें इतने सारे एक्ट दिए गए हैं और क्या आदमी इतने सारे एक्ट करेगा तो वो सिर्फ moolvidhi के दो या तीन क्वेश्चन जो आते हैं वो ही कर पाएगा, और वो भी पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि एक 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 जो एक्ट है उसमें कम से कम चार चार सौ धाराएं हैं। तो उसी को हर रिलेटेड हम लोग ये देखेंगे कि moolvidhi का syllabus क्या है, फिर books देखेंगे, फिर उसकी स्ट्रेटजी क्या है, कैसे तैयार करना है उसको और कितना उसमें दिमाग लगाना है, ठीक है, जिससे कि सिर्फ हमारा क्वेश्चन हो जाए, बाकी का हमें कुछ दिमाग नहीं लगाना है। तो देखिए दोस्तों, टॉपिक वाइज टॉपिक देखते हैं कि सबसे पहले दिया है, सबसे पहला टॉपिक जो है वो आईपीसी एंड सीआरपीसी, ठीक है, आईपीसी एंड सीआरपीसी दिया हुआ है। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको सिर्फ इतना करना है कि कब बना ये, कब बना, अगर कोई आ, मतलब कोई कमेटी थी उसकी रिकमेंडेशन के, आ, के आधार पर बना था तो वो कमेटी का याद होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट सेक्शन, जैसे चोरी, डकैती, बलात्कार, आत्महत्या और भी कई सारी धाराएं हैं, कम से कम लगभग चालीस से पचास धाराएं ऐसी हैं जो कि आपको याद करनी पड़ेंगी। उसके लिए हम आपको सब चीज़ प्रोवाइड करा देंगे, नोट्स भी जो हैंड रिटन नोट्स जो है वो बने हुए हैं उसको मैं स्लाइड्स के रूप में आपको बता दूंगा किस कितनी धाराएं याद करनी है, कैसे याद करनी है, ठीक, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है इन टाइम में। फिर है दूसरा टॉपिक जो है वो है महिलाओं, बच्चों और अनुसूचित जातियों को संरक्षण देने के विधान जो हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें आपको S C S C act, act पूरा नहीं पढ़ना है, एक्ट कब बना, ठीक है, पोस्को पोक्सो एक्ट कब कब बना, ठीक है, डाउरी एक्ट कब बना, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट कब बना। दूसरा, इन सारे के सारे एक्टों में आप क्या करना है, आपकी शुरू की जो चार पांच धाराएं हैं बस उनको पढ़ लेना है, जिससे कि आपको ये रहे कि जैसे क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी कि ये बताइए कि एस सी एस टी एक्ट में या फिर डाउरी एक्ट में डाउरी की परिभाषा किस आ, किस सेक्शन में दी गई है, तो मोस्ट प्रोबेबली लोगों के दिमाग में ये आता है कि सेक्शन वन होगा, नहीं, कभी कभी section two, section three, section five तक में डेफिनेशन दी जाती है, तो वहां पर कंफ्यूजन आपका पैदा हो जाता है कि सिर्फ आपको यह है कि इनकी डेफिनेशंस, मतलब कोई भी एक्ट होता है उसकी डेफिनेशन दी जाती है, सेक्शन वन टू लेके फाइव तक किसी भी सेक्शन में दे दी जाती है, वो आपको दिमाग में होना चाहिए। फिर जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका यातायात नियम। मैंने जो अपने सेट आपका प्रीवियस ईयर जो पेपर करा रहा हूँ मैं जीएस के, ठीक है, मैंने पोर्शन बाय पोर्शन कराया, मैंने एक एक बार में सारे के सारे नहीं कराया, बहुत कंफ्यूजन हो जाता है और आपको पता नहीं लगता है कि जीएस में या फिर मैथ में या फिर रीजनिंग में पेपर आ कैसे रहा है, ठीक है। तो मैंने अलग अलग बनाया, आप जाके प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो जैसे यातायात नियम में सिंपल है, मोटर व्हीकल एक्ट, ठीक है, और मोटर व्हीकल एक्ट कब बना और इसकी डेफिनेशन कौन से कौन सी सेक्शन में दे रखी है। दूसरा है यातायात के चिन्ह, जो आपके यातायात के चिन्ह हैं कि इस तरीके से एक क्वेश्चन आ जाएगा, ये क्या है, बहुत क्वेश्चन, हर सेट में क्वेश्चन आया है ये, ठीक है। उसके बाद आता है पर्यावरण संरक्षण, वन जीव संरक्षण, मानवाधिकार संरक्षण। इसमें आपको सिर्फ याद करना है कि एक्ट कब आया, किस सन में आया और उसकी परिभाषा किस सेक्शन में दे रखी है। डेफिनेशन आपको जरूर हर सेक्शन, हर एक एक्ट में कुछ जो उसे, जिस एक्ट के जो एक्ट बना हुआ है उसकी डेफिनेशन दी जाती है किसी ना किसी उसमें, तो आप उसमें उसमें उसको याद कर सकते हैं, ठीक है। डेफिनेशन नहीं रटनी है आपको, सिर्फ इतना याद रखना है कि डेफिनेशन किस सेक्शन में थी। दूसरा है सूचना का अधिकार और इनकम टैक्स, ये कब आया ये याद रखना है, इसकी डेफिनेशन और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शन, ठीक है। जैसे इनकम टैक्स में बोलता है, बोल देता है, एक क्वेश्चन आया है कि आप ये बताइए इनकम टैक्स में जो लोगों को रिबेट मिलती है, ठीक है, डेढ़ लाख रुपए तक की रिबेट मिलती है, वो किस फॉर्म को भरने के बाद मिलती है, तो फॉर्म सिक्सटीन। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। वो मुश्किल से आपको इन दोनों एक्ट को मिला के पाँच से छह सेक्शन याद करने पड़ेंगे बस, ठीक है। उसके लिए भी आपको कोई घबराना नहीं है, आपको नोट्स प्रोवाइडेड मिलेंगे, आपको हर सेक्शन के बारे में अच्छे से बताया जाएगा। उसके बाद है आपका भ्रष्टाचार निवारण कानून, IT act. IT act का मतलब यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, साइबर आपके अपराध। इसमें क्या है, इसमें एक्ट कब बना और इसकी डेफिनेशन किस एक्ट में दे रखी है, बस इतना याद करके आपको छोड़ देना है। मैंने तभी आपसे हर बार कहा है moolvidhi पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, इसका इनपुट आउटपुट रेशियो बहुत खराब है। आप इनपुट ज़्यादा डालेंगे और आउटपुट आपका हमेशा कम आएगा, कोई गारंटी नहीं है कहाँ से सवाल आ रहा है, ठीक। तो इसलिए आपको सेलेक्टेड पढ़ना है, बिल्कुल सेलेक्टेड। आपके पांच पेजों में आपका पूरा moolvidhi के नोट्स आपको आपके प्रोवाइड होने चाहिए, इतना आपको कंसाइज वे में पढ़ना है। जनहित याचिका, पीआईएल और उसके महत्वपूर्ण निर्णय, मतलब इसमें ये करना है जैसे कि आपको एक तो ये पता लगाना कि जनहित याचिका, इसमें सिर्फ ये है कि पीआईएल के जनक कौन थे, कब पीआईएल बनी, कौन से चीफ जस्टिस या जस्टिस ने सबसे ज़्यादा आपके पीआईएल सुने, ये चीज़ है। दूसरा है महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णय, इसका मतलब ये है कि जैसे कुछ कुछ आपके डिसीजंस होते हैं, ठीक है, बहुत बड़े बड़े डिसीजन, जैसे माँ राम मंदिर का डिसीजन हो गया, और बहुत पूरे हिंदुस्तान में कई सारे डिसीजन ऐसे हैं, उनको मुश्किल से पंद्रह से बीस डिसीजन ऐसे होते हैं जो कि आपको ध्यान में रखने चाहिए कि हाँ ये ये, ये डिसीजन हुए थे और इस सन में हुए थे। उनको वाद बोला जाता है india में, हिंदी में उनको वाद बोला जाता है, जैसे इंदिरा साहनी वर्सेस आपका सेंट्रल, सेंट्रल, ठीक है, केंद्र, केंद्र इंदिरा साहनी वर्सेस केंद्र सरकार, ऐसे करके जो एक्ट होते हैं और उनमें क्या था, ठीक है, कि इंदिरा साहनी वाला जो था ये आपका क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद है आपका लैंड एक्ट, ठीक है, ये लास्ट टॉपिक है लैंड एक्ट। तो लैंड एक्ट में क्या है, आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद करने हैं। एक तो कब बना ये, इसकी डेफिनेशन किसमें दे रखी है, दूसरा कब इसके कुछ कुछ फैक्ट्स हैं, मतलब मुश्किल से आपको दो से तीन मिनट लगेंगे इस पूरे एक्ट को एक बार समझने में, बस इतना ध्यान रखना है आपको। उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसकी बुक्स की, ठीक है, बुक्स की बात कर लेते हैं। तो बुक्स में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप बुक्स के चक्कर में मत पढ़िए, तब भी आपके सेटिस्फेक्शन के लिए एक बुक आप ले लीजिए। मैं दो बुक आपको बताऊंगा, उनमें से कोई एक बुक आप ले लीजिए और उसको थॉरली एक बार रीड कर लीजिए, आपके पास टाइम हो। और लास्ट में आपको नोट्स प्रोवाइड कर लिए जाएंगे, अगर आप सेल्फ नोट बना नोट्स बना सकते हैं वो भी बहुत अच्छा है, ठीक। तो जैसे कि इसमें एक यूपीएसआई की उपनिरीक्षक moolvidhi की संविधान आती है घटना चक्र में, इसमें आपको सिर्फ moolvidhi का सेक्शन पढ़ना है, क्योंकि संविधान का सेक्शन इस बुक से पढ़ के जाएंगे तो कुछ नहीं होगा। क्योंकि जब अब मैं जीएस के जो पेपर करा रहा हूँ उसमें आप देख रहे हैं कि संविधान हमेशा को जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो डेप्थ में आ रहा है। उसके बाद यह है, ये सिर्फ moolvidhi के लिए बनी है, ठीक है, इसमें moolvidhi से संबंधित जितनी धाराएं वगैरह हैं, तो मैं आपसे कहूँगा ये वाली रिकमेंडेशन करने को कहूँगा कि आप ये वाली ले लीजिए। और भी आपके अगर आपको कोई ध्यान है मार्केट में ये बुक हो सकती है तो वो बुक आप ले सकते हैं, बस उसको एक बार कंटेंट देख लीजिए कि क्या मेरे syllabus से वो मैच कर रही है कि नहीं कर रही है। तो दोस्तों ये जो video थी ये moolvidhi से संबंधित सारे के सारे आपके कुछ भी आपको पूछना है वो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम आपको जवाब देंगे। और फिर मैं वही कह रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा फोकस करिए कॉन्स्टिट्यूशन पे और जीएस के कुछ कुछ पोर्शन पे, जिससे कि लगभग चालीस में से तीस, बाईस, तीस से तैंतीस क्वेश्चन बनते हैं। moolvidhi से मैक्स टू मैक्स तीन से चार क्वेश्चन बनेगा, उससे ज़्यादा नहीं बनेगा। Thank you दोस्तों।